अपनी सभी समस्याओं के समाधान के लिए संपर्ख करें योगी राज तांतरिक जी को उनका नंबर है 9983428959 जी हाँ इस नंबर पर कॉल करके आप अपनी सभी समस्याओं से निदान पा सकते हैं आज हम आपके लिए लेकर आएं गोरोचन से वशीकरण जी हाँ गोरोचन का तिलक गोरोचन का उपयोग गोरोचन तंत्र टोटके अगर आपने गोरोचन शब्द पहले नहीं सुनाय तो हम आपको बता दें कि गोरोचन का इस्तमाल पूजा पाठ में किया जाता है और ये गा कि मस्तक में खास जगे पर मिलता है क्यूंकि गोल, चप्टे, तिकोने, लंबे या फिर चौकोर, आकार का गोरोचन मिल जाता है। गोरोचन के इस्तमाल के बारे में और बातें अगर आपको बताएं तो ये, रवी पुष्य के दिन अगर कोई व्यक्ति गोरोचन को केसर, सिंदूर और आवले के साथ पीस कर, साधना के बाद मंत्रों से अभिमंत्रित करके तिलक लगा ले, तो जो भी व्यक्ति उसके सामने आएगा वो उसके वश में हो जाएगा, हम आपको बतातें, गोरोचन मंत्र, इस मंत्र को अगर आप अभिमंत्रित कर लें, तो ये आपको बहुत फाइदा पहुँचा सकता है, आप गोरोचन को अपने घर में किसी अच्छी जगे पर पवितर जगे पर रखे, किसी देवी दोस्तों आपको बता दें अगर शुद्ध गोरोचन मिल जाए उसके साथ शुद्ध सिंदूर और शुद्ध केसर मिलाकर चांदी की डिब्बी में रख लें रोज सुबह सुर्योदय के समय इसे तिलक लगाए इससे आपको विशेश लाब मिलेगा जी हाँ दोस्तों तो अगर आप भी इसका कुछ वशीकरन के रूप में उपयोग करना चाते हैं तो हमारे नंबर पर कॉल लगाईए हम आपको बताएंगे सही तरीका और अगर आपको जी हाँ इस नंबर पर कॉल करके आप अपनी सभी समस्याओं से निदान पा सकते हैं